हमारे पास फाइव किलोमीटर्स पर आवर आ गया, आया ना स्पीड।
हम्म।
अब इससे भी इम्पोर्टेंट चीज़, हम्म, ये सही है या गलत है कैसे पता चलेगा?
हम्म। हम्म। हम्म।
हम्म, इसलिए आप आंसर निकालिए और रिवर्स क्रॉस, क्रॉस चेक करते हैं, उल्टा करके तो चेक जरूर कर लीजिए कि आंसर हमारा सही है या नहीं है।
हम्म। या नहीं।
ये सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम में न सर रहते हैं बताने के लिए या ना ही आंसर दिया रहता है कि आप टैली कर लीजिए।
हम्म। <laughs>
ठीक है, इस बार हम लोग के पास क्वेश्चन है, किस चीज़ का क्वेश्चन है? आ, मतलब, अ, time and speed का, जिसमें हम लोग एक सेक्शन आता है क्या, Boat & Stream वाला, वही Boat & Stream का क्वेश्चन है।
अपस्ट्रीम एंड डाउनस्ट्रीम।
क्या क्वेश्चन है? कहता है कि एक बोट है वो अप स्ट्रीम में 14 किलोमीटर्स और डाउन स्ट्रीम में 16 किलोमीटर्स कितनी देर में कवर करता है?
हम्म। हम्म। 16 किलोमीटर। No, 9 hours.
9 hours में। एक दूसरा कंडीशन है, उसमें कहता है कि 12 किलोमीटर्स अप स्ट्रीम में और 40 किलोमीटर्स, ये दोनों distance कवर करने में कितना टाइम लगता है?
Downstream. 11 hours.
11 hours. तो पूछता है कि what is the speed of boat in still water. ठीक है, ऐसे तो देखोगे तो कुछ पता लगेगा कि इसमें से कुछ निकालने जो दिया हुआ है उसमें कुछ हम लोग ड्राइव कर सकते हैं क्या। 14 किलोमीटर्स, 16 distance है, मतलब कहीं भी कुछ डाटा जो है सो कंक्रीट नहीं दिया हुआ है जिसको प्लस माइनस करें या कुछ कैलकुलेशन करें तो कुछ निकले हम लोगों के पास, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म। नहीं है, हाँ, हाँ।
ठीक है, तो जब ऐसा रहता है तो हम लोग क्या करते हैं,
एक्स मानते हैं।
हम लोग कुछ एज्यूम करते हैं। ठीक है ना, कुछ भी एज्यूम करते हैं और उससे निकालते हैं।
निकाल।
अब देखो क्या निकाल सकते हैं, क्या एज्यूम करना चाहिए हम लोगों को, इस पर भी कुछ भी तो एज्यूम नहीं कर लेंगे ना। देखो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, टाइम दिया हुआ है।
हम्म।
अभी इस कंडीशन को मानते हैं, सेम चीज़ हम लोग उस पर भी इम्प्लीमेंट करेंगे। 9 आवर्स बोलता है, 9 आवर्स टाइम। अब ज-, अच्छा देखो ये टाइम जो इस time and distance है इसमें तीन ही चीज़ होता है, सारा फॉर्मूला तीन ही टर्म पे है।
हम्म।
क्या क्या होता है? स्पीड और distance और टाइम, एस डी टी।
हम्म। और टाइम। हम्म।
ठीक है, यदि इस 14 किलोमीटर्स की बात करोगे तो ये क्या है, ये
distance है।
distance है। ठीक है, हमारे पास स्पीड नहीं है और टाइम भी नहीं है।
हम्म। टाइम भी नहीं है।
ठीक है, लेकिन यदि इसमें हम कुछ टाइम निकाल सकें
हम्म। हम्म।
तो इसका टाइम और इसका टाइम दोनों को ऐड करेंगे तो किसके बराबर होगा?
हम्म। 9 आवर्स।
9 आवर्स। तो इसका टाइम निकालने के लिए टाइम का फॉर्मूला क्या होगा? टाइम का फॉर्मूला क्या होगा?
D, D by S.
D by S, D upon S. तो distance तो दिया हुआ है, स्पीड हमारे पास नहीं है।
नहीं है।
तो ये distance उसने किस में कवर किया है? अप स्ट्रीम में।
अपस्ट्रीम।
तो अप स्ट्रीम का स्पीड क्या होता है? अप, अप, अप स्ट्रीम में जो स्पीड होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है? कुछ भी होता है। चलो हमने, हम सबसे पहले यही, यदि ये अप स्ट्रीम का है तो अप स्ट्रीम का यदि स्पीड हमें पता रहे तो 14 अपॉन अप स्ट्रीम का स्पीड तो टाइम निकल जाएगा, ठीक है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम मानते हैं, एज्यूम करते हैं, लेट, चलो यहाँ लिखते हैं, let the up stream
hmm.
speed कितना, X, X kilometre per hour, ठीक है ना।
X. hmm. hmm. हम्म।
और उसी तरह हम लोग मान लेते हैं दूसरा भी, let the
Downstream.
down stream speed equal to y kilometres per hour, ठीक।
Hmm.
अब इस फर्स्ट कंडीशन में आओ, इसमें टाइम कितना हो जाएगा, इसको टी वन मान लो, टी वन है तो क्या हो जाएगा, distance upon speed, D one S one मान रहे हैं ताकि इसमें हम लोग सब कुछ टू टू करेंगे।
Speed. Hmm.
इसका distance कितना है 14, और इसकी स्पीड किस स्पीड से ये कवर कर रहा है,
Fourteen kilometers. Hmm. X kilometer per hour.
X kilo, x तो कहीं हमने एक, हाँ एक्स, गुड, मतलब ये अप स्ट्रीम का स्पीड है, अप स्ट्रीम में ही ये 14 किलोमीटर कवर कर रहा है, तो यहाँ हो जाएगा एक्स, Okay.
Hmm. X. Hmm.
इसी तरह इस कंडीशन में देखो, सॉरी ये 16 किलोमीटर्स, इसको हम लोग टी टू मानते हैं, इसमें इसको कितना टाइम लगेगा, D two upon S two, ये distance कितना है 16
S two. Sixteen upon Y.
Upon, ये डाउन स्ट्रीम का है तो डाउन स्ट्रीम हमने कितना माना है वाई, ठीक।
Y. Y. Hmm.
अब ये जो टाइम है और ये जो टाइम है, ये दोनों मिला के कितना है 9 आवर्स, गुड।
Hmm. Hmm. Nine hours.
तो ये हमारे पास आ गया fourteen x, fourteen upon x plus sixteen upon y equal to nine hours,
Hmm. I. Hmm.
ठीक है।
Hmm.
अब इसके आगे ये कैसे सॉल्व होगा,
X और वाई का एलसीएम लेंगे एक्स वन
अच्छा चलो इसको रहने दो, अभी कॉम्प्लेक्स नहीं करते हैं, इसको यहाँ पर रहने देते हैं, ठीक है ना। इसको हमने माना इक्वेशन 1।
वन।
इसी तरह इस कंडीशन में भी ये चीज़ निकल सकता है, सेम चीज़ है ना।
हम्म। हम्म।
तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें देखो, इसमें ये आ जाएगा, इसको मान लो टी थ्री, इसका क्या हो जाएगा, अप स्ट्रीम में 12, distance 12, speed तो वही है एक्स, ठीक, और टी फोर ये कितना हो जाएगा
हम्म। हम्म। एक्स। हम्म। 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 Eleven forty upon Y.
40 अपॉन वाई, ठीक है।
Hmm.
अब यदि इस और इस दो, ये दोनों टाइम है, ये दोनों टाइम में लगे कितना है, कितना दिया हुआ है 11 आवर्स।
Eleven hours.
तो अब हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, 12 upon x plus 40 upon y is equal to 11 hours, ठीक है।
Eleven hours.
ये इक्वेशन 2, ठीक है।
Hmm. Hmm.
इस दोनों को यदि हम लोग इक्वेशन को सॉल्व कर सकें,
हम्म।
सॉल्व करने का मतलब किसी एक की वैल्यू एक्स या वाई की वैल्यू निकाल सकें, ठीक है, तो हमें आंसर मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो दो इक्वेशन को कैसे सॉल्व करते हैं, तो प्लस करते हैं, नहीं तो माइनस करते हैं, जो कट जाए।
माइनस। हम्म।
लेकिन यहाँ पर तो दोनों में से कोई भी बराबर नहीं है ना, एक्स एक्स बराबर है ना वाई वाई बराबर है, प्लस माइनस करने से कुछ होगा नहीं।
हम्म। होगा नहीं।
तो इसको बराबर कैसे करते हैं पता है?
एलसीएम लेते हैं।
नहीं, दो अलग अलग इक्वेशन है, इसको कैसे बराबर करते हैं कभी कुछ पता है?
अच्छा। इन दोनों को नहीं तो बराबर कर देंगे, नहीं तो इन दोनों को बराबर।
कैसे बराबर होगा? चलो हम लोग इस दोनों को बराबर करने को, मतलब हम, हम लोग को टारगेट है कि वाई को एलिमिनेट कर देना है, तो ये दोनों बराबर होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बराबर होने के लिए क्या होना चाहिए, ये और वाई वाई तो नीचे हैं ही, ये दोनों बराबर होना चाहिए।
हम्म।
कैसे होगा,
सिक्सटीन और फोर्टी का एलसीएम
कितना हो जाएगा,
कितना हो जाएगा?
कितना हो जाएगा बताओ? <laughs> सिंपल सा है, वन सिक्सटी तो बहुत ज़्यादा हो गया, उसका आधा करो
वन सिक्सटी। एट्टी।
एट्टी होगा ना, नहीं तो तुम निकाल भी सकते हो, कोई बड़ी चीज़ नहीं है।
एट्टी हाँ। एट्टी। हम्म।
देखो सिक्सटीन और निकालते हैं फिर मिटा देंगे, सिक्सटीन और फोर्टी है ना, टू से करो एट twenty, फिर टू से करो फोर टेन, फिर टू से करो टू टू एंड फाइव, यही हो गया।
टू। एट। Twenty two. टू। Five.
दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह पंचे अस्सी, ठीक है ना।
अस्सी। हम्म।
तो एट्टी आ गया, ठीक है। अब एट्टी करने के, एट्टी का मतलब क्या हो गया कि एट्टी को सिक्सटीन से भी डिवाइड करो और फोर्टी से भी डिवाइड करो, जितने नहीं डिवाइड करो, पहले डिवाइड करोगे तब ना हम उतने से इस पूरे इक्वेशन को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बराबर हो जाएगा।
हम्म। मल्टीप्लाई करो। हम्म।
एट्टी आया तो सिक्सटीन से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा फाइव, और फोर्टी से डिवाइड करोगे तो टू।
हम्म। हम्म।
इसका मतलब है कि इस होल इक्वेशन को हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे और इस होल इक्वेशन को हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है।
हम्म। टू। हम्म। हम्म।
अब हमारे पास ये कितना आ जाएगा, यदि इसको फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो सिर्फ ऊपर में ही मल्टीप्लाई होते चला जाएगा, फोर्टीन फाइव जा seventy Upon x Plus ये हो जाएगा eighty upon y Is equal to
seventy. हम्म। एट्टी। hmm. Nine hours. Nine into five forty five.
forty five hours. और ये कितना हो जाएगा, इसको हम लोग को टू से मल्टीप्लाई करना है। देखो ये निकाला है हम लोगों ने, ये, ये दोनों इंडिपेंडेंट इक्वेशन है, हमें इसमें इतना ही ध्यान रखना है कि जितने को हम लेफ्ट साइड से मल्टीप्लाई कर रहे हैं उतने से Right side को भी कर, हम लोग वही काम कर रहे हैं, ठीक है ना।
Twenty. हम्म। Right. हम्म। हम्म। हम्म।
इसके टू से मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा two into twelve by x, मतलब twenty four upon x plus eighty upon y equals to twenty two, ठीक है।
Twenty four upon x plus eighty upon y. Twenty two hours.
अब इसको हम लोग, ये प्लस प्लस है, इसको इल्यूमिनेट करना है, क्या करेंगे, इस दोनों इक्वेशन को प्लस करेंगे या माइनस करेंगे?
Minus.
Minus करेंगे। माइनस करेंगे तो ये सारे का साइन चेंज हो जाएगा, तो ये प्लस में और ये माइनस में सेम चीज़ है, तो ये और ये कैंसिल हो गया।
हम्म। गया।
हमारे पास क्या आ गया अब, ये आ गया सेवेंटी, मतलब चलो इसको यहाँ, इसको यहीं लिखते हैं, लेकिन देखो क्या होगा, ये हो जाएगा seventy upon x minus twenty four upon x equals to forty five minus twenty two, कितना हो जाएगा?
Hmm. Forty five minus
Twenty Three.
three. Hmm.
ये दोनों माइनस हो गए, कितना हो जाएगा?
Um, six and uh, six to four, forty-six.
Forty six upon x equals to twenty three.
Twenty-three. Hmm.
X की वैल्यू कितनी हो जाएगी, कैसे निकलेगा बताओ? एक तो ये कर सकते हैं। अच्छा, दोनों को यदि हम लोग रेसिप्रोकेट कर सकते हैं ना, इक्वेशन में एक चीज़ होता है कि यदि दोनों को हम लोग रेसिप्रोकेट कर दें, ठीक है, तो वैल्यू उसकी चेंज नहीं होती है।
हम्म. हम्म. हम्म.
तो हम लोग इसको कर सकते हैं, दो तरह से कर सकते हैं, या तो इसको एक्स अपॉन फोर्टी सिक्स कर दो तो ये वन अपॉन ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, ठीक।
अच्छा। हम्म। हम्म।
इसका मतलब हो गया x equal to forty six उधर चला जाएगा तो forty six upon twenty three, ये टू आ गया। और नहीं तो इसको मल्टीप्लाई करो तो ये क्या हो जाएगा, twenty three x equal to forty six, x equal to forty six upon twenty three.
हम्म। Twenty three forty six. Hmm.
मतलब दोनों कंडीशन में एक ही चीज़ आ रहा है, ठीक है ना।
Hmm.
तो इसको सॉल्व करने का मतलब है ये हमारे पास आ जाएगा x equal to forty six upon twenty three, इसका मतलब To.
Two. Hmm.
तो x निकला है, x का मतलब क्या है, अप Stream speed हमारे पास टू निकली है।
Upstream. Hmm.
अब ये x की वैल्यू टू निकल गई है तो y की वैल्यू निकालनी है। जितना इक्वेशन दिख रहा है ना, किसी में भी x की वैल्यू डाल दो, y की वैल्यू हमें मिल जाएगी।
Hmm. Hmm.
ये इक्वेशन है, ये इक्वेशन है, ये दोनों सेम इक्वेशन यहाँ है, ये भी है, ये भी है, हम लोग इसी में डाल देते हैं।
Hmm. Hmm.
यदि x की वैल्यू हम लोग टू डालेंगे तो ये क्या हो जाएगा,
Fourteen by two plus sixteen by y.
Putting x in equation one, तो फोर्टीन बाई कितना हो गया, फोर्टीन अपॉन टू क्या है उसके बाद plus sixteen upon y equal to nine, ये कितना हो जाएगा seven, उधर जाएगा तो
Hmm. Two. Seven plus sixteen. Hmm. Seven minus हो जाएगा प्लस
मतलब इधर क्या बच गया sixteen upon y equals to nine minus seven is equal to two.
hmm. Two. Two.
इसका फर्दर मतलब क्या, देखो यही चीज़ आ गया सिक्सटीन, अब, अब इसका y का वैल्यू कितनी हो जाएगी,
रेसिप्रोकल कर देंगे तो।
सिक्सटीन अपॉन टू हो जाएगा, मतलब एट।
हम्म। एट।
ये आ गया, दोनों किलोमीटर पर आवर में ही रहेगा, ठीक है ना, स्पीड है।
हाँ। हम्म।
अब हमारे पास क्या है, up sorry up stream x kilometre और down stream speed eight kilometre y.
हम्म।
तो कुछ फार्मूला है जिससे
हाँ। Upstream plus downstream by two.
हाँ फार्मूला होता है Boat speed in still water का फॉर्मूला होता है, क्या होता है?
In still water.
Down down stream speed plus up stream divided by two.
Down plus up two.
Down stream speed कितना है?
Eight.
एक वाई कितना निकला?
Eight. Eight kilo.
Eight.
Hmm.
Up stream हमने एक्स माना है, एक्स कितना आया है हमारे पास?
Two. Two.
Two, sorry plus divided by two, कितना हो गया?
Plus plus plus. Hmm. Ten by two.
Ten by two, इसका मतलब हो गया फाइव किलोमीटर्स पर आवर।
Five.
ठीक है, यही पूछ रहा था ना, boat speed in still water, हमारे पास फाइव किलोमीटर्स पर आवर आ गया, आया ना स्पीड।
Hmm. Hmm. Hmm.
अब इससे भी इम्पोर्टेंट चीज़, हम्म, ये सही है या गलत है कैसे पता चलेगा?
Hmm. Hmm. Hmm.
हम्म, ये तो हमने निकाल लिया।
Hmm.
इसकी, इस, इसी तरह एक और फॉर्मूला होता है स्टिल वाटर का, स्टे, ये वाटर, ये स्ट्रीम स्पीड,
Hmm.
स्ट्रीम स्पीड, उसका फॉर्मूला क्या होता है?
अब speed of hmm minus
down stream, इसमें सिर्फ माइनस हो जाता है, minus up stream divided by two, ये हो गया eight minus two divided by two, six by two, three, ठीक, थ्री किलोमीटर्स पर आवर।
two. Hmm. Six. Hmm. Hmm. Hmm.
मतलब बोट की स्पीड स्टिल वाटर में फाइव किलोमीटर्स और स्ट्रीम की स्पीड थ्री kilometres.
Hmm. Three kilometers.
यही हमारे पास आंसर आया है।
Hmm.
आंसर हमारे पास था, हमारा आंसर हमारे पास आ चुका, जो क्वेश्चन में पूछ रहा था वो यही था।
Hmm.
लेकिन चेक करने के लिए हमें तो पता नहीं है ना कि ये सही है या गलत है, तो चेक करने के लिए हमने डाउन ये स्ट्रीम का स्पीड भी निकाला, ठीक है।
Hmm. Hmm.
अब देखो ये चेक कैसे होगा, क्वेश्चन में इसको डालो।
Hmm. Hmm.
यदि यही चीज़ है, ठीक है, तो एक बात, बात, बात बताओ, up stream speed, down stream speed कितना होगा?
Hmm. Hmm. Five plus three.
Eight kilometres, ठीक है, ये हो गया डाउन स्पीड स्ट्रीम।
Hmm. Hmm. Hmm.
और अप स्ट्रीम कितना होगा?
Two kilometers.
Two kilometres, ठीक है।
Hmm.
अप स्ट्रीम चौदह किलोमीटर जाने में कितना टाइम लगेगा? Up stream, down stream eight kilometres और up stream two kilometres.
Hmm. Hmm.
Up stream जाने में कितना टाइम लगेगा?
Seven hours.
सेवन आवर्स, ठीक है।
Hmm.
और सोलह किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाने में कितना टाइम लगेगा?
Two hours.
दोनों को मिला दोगे तो कितना हो गया?
Nine hours.
आया है ना नाइन आवर्स, मतलब अभी तक हमारा आंसर सही है।
Hmm. Hmm.
सेकेंड में भी अप्लाई करके देख लेते हैं। अप स्पीड, अप स्ट्रीम में ट्वेल्व किलोमीटर जाना है, कितना टाइम लगेगा?
Hmm. Six hours.
Six hours. और डाउन स्ट्रीम में फोर्टी किलोमीटर जाना है, कितना टाइम लगेगा?
Five hours.
Five hours. कितना हो गया?
Eleven hours.
कितना दिया हुआ है?
11 आवर्स।
इसका मतलब है कि ये जो हमने boat speed in still water 5 kilometre per hour निकाला है, ये सही है।
सही है।
ठीक है, इसलिए आप आंसर निकालिए और रिवर्स क्रॉस, क्रॉस चेक करते हैं, उल्टा करके तो चेक जरूर कर लीजिए कि आंसर हमारा सही है या नहीं है।
या नहीं।
ये सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम में न सर रहते हैं बताने के लिए या ना ही आंसर दिया रहता है कि आप टैली कर लीजिए।
हम्म। <laughs> हम्म।
ठीक है, ओके, चलो।